नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर्स जनवरी 2021 का। तो इस वर्ष के पहले महीने यानी जनवरी का करंट अफेयर्स हम आज के वीडियो में कवर करेंगे। लगभग 70 ऐसे फैक्ट्स हैं जिन जिनको हम विस्तार से यहाँ पर पढ़ेंगे, जिनसे आपके एग्जाम में प्रश्न आने की संभावनाएं हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 2020 का पूरा करंट अफेयर्स हमने जो है ई-मैगजीन के फॉर्म में जारी कर दिया था और आप उसे ले सकते हैं। ये PDF के रूप में आपको मिलेगा और आप जो है 2020 का जो है जनवरी से दिसंबर तक का जो है इसमें एक साथ करंट अफेयर्स पढ़ पाएंगे, जो कि उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रश्न जो है उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स से निश्चित रूप से जो है पूछे जाते हैं। इसको प्राप्त करने के लिए आप जो है एक नंबर आपको दिया जा रहा है WhatsApp का 9506742546। तो ये ई-मैगजीन प्राप्त करने के लिए जो है आप UP current affairs e book लिखकर इस नंबर पर WhatsApp कर दीजिए। आपको रिप्लाई में लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से जाकर जो है ई-मैगजीन को प्राप्त कर सकते हैं PDF के फॉर्म में। साथ ही आपको इस वीडियो के कमेंट में, पिन कमेंट में और और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है इसका लिंक मिल जाएगा, तो आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही उपयोगी ई-मैगजीन है जो आपको जो है बहुत काम आएगी। और इसमें यूपी का जीके भी, क्योंकि जो यूपी का करंट अफेयर्स है जब वो स्टैटिक हो जाता है तो यूपी का जीके ही हो जाता है, तो ज़रूर रखें अपने पास जो है। तो चलिए पहला पॉइंट देखते हैं आज हमारा। उत्तर प्रदेश के सभी स्कूलों में अब हर साल साहिबजादा दिवस मनाया जाएगा। साहिबजादा दिवस ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया है इसके बारे में भी थोड़ा जानते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो है श्री गुरु गोविंद सिंह जी के चार साहिबजादों और माता गुजरी जी की शहादत को समर्पित साहिबजादा दिवस हर वर्ष 27 सितंबर को स्कूलों में मनाया जाएगा, ये घोषणा की है। तो एक तो ये डेट इंपॉर्टेंट हो गई कि साहिबजादा दिवस जो है कब मनाया जाएगा। इस मौके पर सिख गुरुओं की शहादत पर केंद्रित वाद विवाद प्रतियोगिताएं व प्रेरक आयोजन किए जाएंगे और साहिबजादों का बलिदान स्कूलों के पाठ्यक्रम में भी शामिल किया जाएगा, जिससे सभी जो है समाज के लोग जो है प्रेरित हो सकें। आईआईएम इंदौर के सहयोग से जो है अयोध्या में एक कॉन्ट्रैक्ट किया गया है, एक करार किया गया है, जिससे अयोध्या को स्वच्छतम नगरी बनाया जा सके, क्लीनेस्ट सिटी बनाया जा सके। तो राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण के समानांतर अयोध्या को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धार्मिक व आध्यात्मिक पर्यटन केंद्र बनाने की पृष्ठभूमि तैयार की जा रही है। इसी स्वप्न को साकार करने के लिए Indian Institute of Management IIM Indore और नगर निगम अयोध्या के बीच एक करार हुआ है। दोनों संस्थाएं मिलकर अयोध्या को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं से लैस करने की योजना तैयार करेंगी। फसलों की क्षति का अब तेजी से हो सकेगा आकलन। किस तरह से किया जाएगा ये आकलन? तो खेती की जमीन की मौजूदा भौगोलिक स्थिति को दर्शाने वाला अभिलेख खसरा, जिसे हम खसरा कहते हैं, अब कंप्यूटर पर ऑनलाइन दिखेगा, यानी इसको भी जो है डिजिटल फॉर्म में कंप्यूटरीकृत किया जा रहा है। इसे अब तक मैनुअली तैयार किया जाता था खसरा को, लेकिन अब पड़ताल के बाद लेखपाल इस इसमें जो है ऑनलाइन एंट्रीज यानी ऑनलाइन प्रविष्टियां दर्ज कर सकेंगे। खसरा का ऑनलाइन दर्ज करने से कई सारे फायदे होंगे। एक तो जो कोई भी प्राकृतिक आपदा या जिसको हम दैवी आपदा कहते हैं, फसलों को उससे जब नुकसान होता है तो उसका आकलन जल्दी हो जाएगा। और शासन ने इसके लिए उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता नियमावली 2020 में प्रावधान कर दिया है। अभी हाल ही में प्रदेश के सबसे ऊंचे राष्ट्रध्वज का लोकार्पण किया गया है, महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है आपसे। तो हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा प्रदेश के सबसे ऊंचे राष्ट्रीय ध्वज एवं आई लव गोरखपुर का जो है लोकार्पण किया गया, कब? 13 जनवरी को। और ये कहाँ पर किया गया है? गोरखपुर के रामगढ़ ताल के तट पर। रामगढ़ ताल पर स्थित इस राष्ट्रीय ध्वज की ऊंचाई कितनी है? 75 मीटर यानी 246 फीट है, जो ऊंचाई की दृष्टिकोण से देश में 10वें स्थान पर होगा। अगला है बाराबंकी जो है माटी कला की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्रांडिंग करेगा। माटी कला बोर्ड का यूपी में गठन किया गया है, विशेषकर जो है जो कुम्हारों के द्वारा जो है मिट्टी के उत्पाद हैं उसके लिए। तो बाराबंकी जो है इसकी अगुवाई करेगा, ब्रांडिंग करेगा। प्रधानमंत्री के लोकल फॉर वोकल के सपने को पूरा करने के लिए बाराबंकी में एक बड़ी पहल होने जा रही है। यहाँ प्रदेश का ऐसा रोजगार हब बनाने की तैयारी हो रही है जो लोगों को रोजगार देने के साथ ही साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्रांडिंग भी करेगा। इस पहल को सार्थक दिशा देने के लिए बंकी ब्लॉक के मोहम्मदपुर में कॉमन फैसिलिटी सेंटर के जमीन तलाशने के साथ ही शासन स्तर पर माटी कला सहकारी समिति का गठन किया गया है। अब यूपी में जो है वेयरिंग हाउस लगाने की जो है स्कीम अभी जल्दी जो है मंजूर की गई थी। तो उत्तर प्रदेश की पहली जो है वेयरिंग हाउसिंग इकाई कहाँ पर लगेगी, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो ये लखनऊ में लगेगी। हाल ही में योगी सरकार ने वेयरिंग हाउसिंग और लॉजिस्टिक नीति 2018 के तहत पहले निवेश प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। Messrs Nanak logistic private limited Lucknow स्थित सरोजनी नगर के भकुआपुर गांव के पचासी करोड़ रुपए के निवेश से छियासी हजार स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल में वेयरिंग हाउस इकाई स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। चिरंजीवी तारों का रहस्य सुलझाया है और ये उपलब्धि हासिल की है यूपी के ही जो है साइंटिस्टों ने, जो कि बीएचयू बनारस से हैं। तो पहले ये जानते हैं कि चिरंजीवी तारे क्या होते हैं। ऐसे तारे जो है जो नष्ट नहीं होते हैं। तो ब्रह्मांड में कई ऐसे तारे हैं जो कभी नहीं टूटते। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में विख्यात अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर एलन सैंडिस द्वारा दिया गया ब्लू स्ट्रगल गर्ल सिद्धांत ये कहता है कि इन ब्रह्मांड रहने तक वैम्पायर तारों का अस्तित्व है, यानी ब्रह्मांड जब तक है तब तक इनका भी अस्तित्व है। हैरत की बात यह है कि अब तक कोई इस रहस्य को किसी ने साबित नहीं किया और ना ही किसी ने देखा था, बस किताबों में थ्योरी तक ही ये सीमित रहा। पहली बार बनारस के रहने वाले व बीएचयू से पढ़े खगोल वैज्ञानिक गौरव सिंह ने इसरो द्वारा छोड़े गए एस्ट्रोसैट सैटेलाइट के अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप की मदद से इन चिरंजीवी तारों का प्रत्यक्ष प्रमाण दुनिया के सामने प्रस्तुत किया है। आगे बढ़ते हैं। यूपी 112 से बैंक व एटीएम जुड़ेंगे, क्योंकि ये एक इमरजेंसी नंबर है। तो जितने भी सूबे के बैंक और एटीएम हैं, इनकी सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता व अत्याधुनिक तरीके से किए जाने के लिए उन्हें यूपी 112 से जोड़े जाने की योजना बनाई गई है। साथ ही नवगठित उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल, जिसका नाम एसएसएफ है, इसको भी बैंकों की सुरक्षा में लगाया जाएगा। अब एक ऐसी किट विकसित कर ली गई है जिससे किसान जो है खुद ही जो है अपनी सॉइल टेस्टिंग अपने खेत की कर सकेंगे। तो खेत की मिट्टी की जांच करने के लिए लखनऊ के केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, तो ये भी एक, एक फैक्ट है कि केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, लखनऊ में है। इसके संस्थान के क्षेत्रीय केंद्र के द्वारा एक किट तैयार की गई है, यानी जो है ये इसका क्षेत्रीय केंद्र है। रासायनिक तत्वों के साथ बनी यह जिपकिट नाम से, इसका नाम जरूर याद रखिएगा, जिपकिट, क्योंकि कभी पूछ लिया गया कि जिपकिट क्या है, तो जिपकिट नाम से विकसित की गई ये किट केवल किसानों को ऊसर जमीन में जिप्सम के प्रयोग की मात्रा के बारे में नहीं बताएगी, बल्कि जमीन में फसल उत्पादन में बढ़ोतरी के साथ किसानों की आय भी इससे दुगनी हो सकेगी। अब एक लाइट हाउस बनने जा रहा है, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। तो हाल ही में देश के चौदह राज्यों ने लाइट हाउस बनाने का प्रस्ताव दिया था, जिसमें मध्य प्रदेश के इंदौर में, गुजरात के राजकोट में, तमिलनाडु के चेन्नई में, झारखंड के रांची में, त्रिपुरा के अगरतला में और उत्तर प्रदेश के लखनऊ का जो है चयन किया गया। मतलब देश में इतनी जगह लाइट हाउस बनेगा। तो यूपी वाला अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको बताना है कि लखनऊ में जो है लाइट हाउस उत्तर प्रदेश का बनेगा।
बेस्ट हाउस का अवार्ड मिला है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बेहतर से तरह से आवास का निर्माण कराने पर फैजुल्लागंज के दाऊद नगर में रहने वाली चंद्रावती को प्रधानमंत्री द्वारा एक जनवरी को ये अवार्ड प्रदान किया गया। ये जो है बेस्ट हाउस अवार्ड जो है प्रधानमंत्री के द्वारा लखनऊ की निवासी को दिया गया है। महायोगी गुरु गोरक्षनाथ के नाम पर राज्य आयुष विश्वविद्यालय का नाम रखा जाएगा। राज्य आयुष विश्वविद्यालय कहाँ बन रहा है? पहले भी मैंने बताया है, ये बन रहा है गोरखपुर में। तो राज्य आयुष विश्वविद्यालय का नाम होगा महायोगी गुरु गोरक्षनाथ आयुष विश्वविद्यालय और कैबिनेट ने बाई सर्कुलेशन के माध्यम से राज्य आयुष विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश अधिनियम 2020 में संशोधन कर दिया है, यानी उसका नाम बदल दिया है। और ये जो राज्य आयुष विश्वविद्यालय होगा ये गोरखपुर की चौरी चौरा जो है तहसील में बनना प्रस्तावित है, जिसका इसी साल जो है शिलान्यास भी किया जाएगा। इसी कैबिनेट मीटिंग में वाराणसी नगर निगम में अब लोहता नगर पंचायत को शामिल कर लिया गया है और भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय अधीनस्थ प्राविधिक सेवा नियमावली 2020 को मंजूरी दी गई है। आगे बढ़ते हैं। मेगा लेदर पार्क में 60 अरब रुपए का निवेश किया जाएगा उत्तर प्रदेश में। तो केंद्र सरकार के वाणिज्य मंत्रालय ने कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थापित होने वाली मेगा लेदर क्लस्टर परियोजना से संबंधित प्रस्ताव को अपनी सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। ये परियोजना कानपुर के रमईपुर गांव में स्थापित की जाएगी। इस मेगा लेदर क्लस्टर की स्थापना से 5,850 करोड़ रुपए का निवेश होगा। साथ ही लगभग 50,000 लोगों को प्रत्यक्ष एवं डेढ़ लाख लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार प्राप्त होगा। सरकार चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए खर्च करके इस पार्क में अवस्थापना सुविधाओं का विकास करेगी। अगला है किसान कल्याण मिशन। तो मुख्यमंत्री के निर्देशानुसार किसानों को प्राथमिकता पर रखते हुए 6 जनवरी से किसान कल्याण मिशन जो है इसकी शुरुआत की गई है। इस मिशन के जरिए किसानों को जागरूक किया गया तथा किसानों की आय को दुगुनी करने की तकनीक के बारे में भी बताया गया है। साथ ही तीनों जो कृषि कानून है इनके बारे में भी जानकारी दी गई। दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक कार के निर्माता डॉक्टर मैनी का निधन, ये तो ठीक है, लेकिन इनका उत्तर प्रदेश से क्या कनेक्शन है ये आपको विशेष रूप से समझना होगा। तो हाल ही में बीएचयू के डिस्टिंग्विश एलुमनी यानी पूर्व छात्र सम्मान से सम्मानित वाणिज्यिक प्रयोग के लिए उपलब्ध दुनिया की पहली इको फ्रेंडली इलेक्ट्रिक कार के आविष्कारक डॉक्टर सुदर्शन मैनी का बंगलुरु में उनके निवास पर निधन हो गया। उन्होंने पिछली सदी के आठवें दशक में उक्त इको फ्रेंडली इलेक्ट्रिक कार का आविष्कार किया था, यानी वो जो है बनारस से संबंध थे और बीएचयू के स्कॉलर थे वो। फिर मल्टी लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना की जाएगी। कहाँ पर बनेगा ये? ये नोएडा में बनेगा। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने देश में माल ढुलाई की समस्या को दूर करने व घरेलू व अंतर्राष्ट्रीय कारोबार की को सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से दस दशमलव सात हजार करोड़ रुपए की ढांचागत परियोजनाओं को में निवेश को मंजूरी दी है। इनमें से एक परियोजना राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में स्थित ग्रेटर नोएडा में देश का आधुनिकतम, ध्यान दीजिएगा, ये देश का आधुनिकतम मल्टी लॉजिस्टिक्स पार्क होगा। मतलब लॉजिस्टिक्स पार्क कई जगह बनेंगे और पहले बन भी चुके हैं, लेकिन ये देश का जो है आधुनिकतम मल्टी लॉजिस्टिक्स पार्क व ट्रांसपोर्ट हब होगा ग्रेटर नोएडा में। तो इसलिए जो है ये यूपी के लिहाज से महत्वपूर्ण है। ये पोर्ट देश के पूर्वी क्षेत्र के विकास में योगदान देगा और इस मल्टी ट्रांसपोर्ट हब से दिल्ली पर बढ़ रहा दबाव भी कम हो जाएगा। साइकिल चलाकर दिव्यांग अक्षय ने एक रिकॉर्ड बनाया है जो कि उत्तर प्रदेश के हैं। तो हाल ही में कानपुर के दिव्यांग साइकिलिस्ट अक्षय सिंह ने कश्मीर से कन्याकुमारी तक साइकिल को चलाकर Guinness book, international book of records, India book और एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराया है। पर्यावरण संरक्षण और स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता करने के लिए निकले अक्षय ने 44 दिन में 4000 किलोमीटर की दूरी तय करके ये उपलब्धि हासिल की। तो ये अपने आप में एक जो है बड़ी उपलब्धि है और ये उत्तर प्रदेश के कानपुर के निवासी हैं। प्रदेश में सांस्कृतिक धरोहरों से जोड़ेगा रामगिरी कैलेंडर। तो अब इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता नहीं, बाकी आप PDF में देख ही लेंगे। रामगिरी कैलेंडर क्या है, ये टर्म आपके लिए नया हो सकता है, थोड़ा सा इसी के बारे में जानेंगे। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रामगिरी कैलेंडर 2021 का विमोचन किया, जो राज्य के महान कलाकारों पर केंद्रित है। यानी इसकी जो थीम है इस कैलेंडर की, वो राज्य के जितने भी महान कलाकार हैं, अब उनके नाम हमने यहाँ पर लिखे हैं, नीचे अभी बात करते हैं। तो भारतीय संगीत मानचित्र में उत्तर प्रदेश के योगदान पर केंद्रित इस कैलेंडर का प्रकाशन एक सराहनीय प्रयास है। इस प्रकाशन के माध्यम से सुर और साज के मानचित्र पर उत्तर प्रदेश के गौरव और गरिमा को स्थापित करने का प्रयास किया गया है। अब ये प्रकाशित किसके द्वारा किया जाता है? ये रा, राज रागगिरी संस्था के द्वारा प्रकाशित किया जाता है और इसमें जो है विष्णु नारायण भातखंडे, किशन महाराज, रविशंकर महाराज, विदुषी गिरिजा देवी, उदय शंकर, विदुषी रसूलन बाई, मतलब यूपी की जो संगीत जगत है, जो यूपी का जो है महान कलाकार हैं, उन सभी का जो है इसमें स्थान दिया गया है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश की ही एक जो है स्कॉलर हैं, शोधार्थी हैं, नंदन सिंह, शिल्पा नंदन सिंह, तो इनको जो है यंग साइंटिस्ट पुरस्कार मिला है, ये अचीवमेंट इन्होंने हासिल किया है। तो हाल ही में वैज्ञानिक मुद्दों को लेकर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय वेब सम्मेलन में लखनऊ विश्वविद्यालय की बायोलॉजी विभाग की शिक्षिका डॉक्टर कल्पना सिंह की शोधार्थी, यानी इनके जो है मार्गदर्शन में शोध करने वाली शिल्पा नंदन सिंह को यंग साइंटिस्ट पुरस्कार से नवाजा किया गया है, सम्मानित किया गया है। अप्लाइड एंटोमोलॉजी के क्षेत्र में उत्कृष्ट शोध कार्य करने पर इन्हें global environment and social association Prayagraj द्वारा आयोजित सम्मेलन में सरस्वती सम्मान प्राप्त डॉक्टर ए के वर्मा ने प्रदान किया। और शिल्पा जो है इससे पहले भी कई सारे जो है इनके रिसर्च पेपर जो है पब्लिश हो चुके हैं। मनरेगा का बजट दुगना करने वाला उत्तर प्रदेश भारत का पहला राज्य बन गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मनरेगा का जो वार्षिक बजट है उसको पचासी सौ करोड़ रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है, पंद्रह हजार करोड़ रुपया कर दिया है। तो ये जो है करीब करीब दुगना हो गया और ये इस तरह का जो है पहला जो है राज्य है जिसने ये किया है। तकनीकी संस्थानों के लिए 290 करोड़ रुपए जो है रिलीज किए गए थे, जिसके कारण जो है अब राज्य में जो है उसकी जो उसका प्रभाव है वो दिखने लग रहा है। प्राथमिक शिक्षा विभाग की तरफ से कोविड संक्रमण के दौरान छात्रों को बेहतर शिक्षा और सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए प्रदेश के दो तकनीकी विश्वविद्यालयों व शासकीय संस्थानों में डिजिटल और फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित करने की तैयारी की गई है। इसके लिए एपीजे अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय एकेटीयू लखनऊ ने 100 करोड़ रुपए की पैकेज की योजना तैयार की है। अभ्युदय कोचिंग आज की डेट में आप लोग सभी लोग परिचित हो गए हैं, इस पर रजिस्ट्रेशन प्रारंभ भी हो गया है और ये उत्तर प्रदेश सरकार का एक अनूठा प्रयास है। उत्तर प्रदेश के जितने भी प्रतियोगी छात्र हैं उनको जो है मुफ्त में जो है कोचिंग उपलब्ध, कोचिंग और मार्गदर्शन उपलब्ध कराने का। तो इसके बारे में जो है ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है। मंडल स्तर पर जो है इसका संचालन होगा पहले चरण में, उसके बाद जो है सरकार का प्रयास रहेगा कि इसको हर ज़िले में भी लॉन्च किया जाए और इसमें क्लासरूम में भी पढ़ाया जाएगा, साथ में जो है ऑनलाइन पढ़ाने की भी व्यवस्था रहेगी। फिर टीकाकरण उत्तर प्रदेश में भी शुरू हो गया है और इसका तीन बार पूर्वाभ्यास किया उत्तर प्रदेश ने, ये जो है ये विशेषता रही। तो इसमें खासियत ये रही कि टीकाकरण का तीन बार पूर्वाभ्यास करने वाला यूपी जो है पहला राज्य है। इसको जो है और क्या नाम दिया गया था, एक टर्म दिया गया था ड्राई रन। ये ध्यान रखिएगा, ये पूर्वाभ्यास के लिए ही यूज किया जाता है ड्राई रन शब्द। तो ये भी जो है इस तरह के नए नए शब्द निकल के आते हैं, जैसे कोरोना काल में कई सारी जो है हमने नई टर्मिनोलॉजी को सीखा।
फिर उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है जो मॉडल शॉप और जो है शराब वगैरह की दुकानें हैं उनकी जो लाइसेंसिंग फ़ीस है वार्षिक, उसको साढ़े सात परसेंट इंक्रीज़ कर दिया। तो ये अच्छी बात है क्योंकि सबसे ज़्यादा रेवेन्यू यहीं से जनरेट होता है और जो पीने वाले लोग हैं उनको हतोत्साहित करने का भी कहीं ना कहीं इसमें प्रयास होता है। अच्छा तो ये होता कि पूरी तरह से जो है इस पर रोक लग जाती जो है। आगे बढ़ते हैं। चंदौली में कुपोषण दूर करके करने के लिए फोर्टिफाइड चावल का यूज़ किया जा रहा है। तो कुपोषण तथा एनीमिया जैसी बीमारी का दंश झेल रहे चंदौली जिले के महिला बच्चों के लिए अब चावल ही दवा के रूप में इस्तेमाल की जाएगी। तो ये एक प्रयोग है एक तरह का। केंद्र सरकार ने प्रदेश के इस आकांक्षी जिले को फोर्टिफाइड चावल वितरण के पायलट प्रोजेक्ट में शामिल कर लिया है। बीएचयू देश का पहला सांस्कृतिक अर्थशास्त्र शुरू जो है कोर्स शुरू करने वाली यूनिवर्सिटी बन गई है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू सांस्कृतिक अर्थशास्त्र यानी कल्चरल इकोनॉमिक्स पर देश का पहला दो वर्षीय स्नातकोत्तर यानी पीजी पाठ्यक्रम शुरू करने जा रहा है। इसके तहत देश की कला, संस्कृति, वैदिक आध्यात्मिक ग्रंथ, लोक साहित्य, वैदिक विज्ञान, वास्तुकला, प्राचीन कलाकृति, मूर्त अमूर्त विरासत, गौरवशाली धरोहर आदि को उद्योग से जोड़कर, इसीलिए क्या कहा गया है इसका नाम कोर्स का सांस्कृतिक अर्थशास्त्र। और इससे पहले ऑक्सफोर्ड व हार्वर्ड ने भारत की अर्थनीति व वेदों को आधार बनाकर अध्ययन शुरू किया था, लेकिन इस तरह का कोर्स जो है बीएचयू के माध्यम से दुनिया में पहली बार शुरू किया गया है। मेरठ में देश की पहली ब्लास्टलेस ट्रैक बनाने की फैक्ट्री खोली गई है। तो रीजनल रेल का पहला कॉरिडोर दिल्ली से मेरठ तक बनाया जा रहा है तथा ब्लास्टलेस ट्रैक बनाने की पहली फैक्ट्री मेरठ के शताब्दी नगर में खोली गई है। इस तरह के पॉइंट जो है प्रायः पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूनिक चीज़ है ये। तो ये ब्लास्टलेस ट्रैक ब्लास्टलेस ट्रैक रेल के लिए बनाने के लिए मेरठ में जो है फैक्ट्री लगाई गई है। बयासी किलोमीटर लंबे दिल्ली गाजियाबाद मेरठ जो है regional rapid transit system corridor पर ब्लास्टेड ट्रैक बिछाया जाएगा। ये पूरी तरह से स्वदेशी व आधुनिक तकनीक पर आधारित होगा। अब राजधानी यानी उत्तर प्रदेश के दो युवाओं को विवेकानंद यूथ अवार्ड जो है इनको मिला 12 जनवरी को, और तीन युवक मंगल दल व तीन महिलाएं मंगल दल के दोनों वर्गों में वाराणसी अव्वल रहा जो है, तो ये इनको जो है मुख्यमंत्री के द्वारा सम्मानित किया गया है। अब इसमें कई सारे पुरस्कार होते हैं, तो इसमें 10 युवाओं व 6 मंगल दलों को जो है विवेकानंद यूथ अवार्ड सम्मानित किया गया।
हवाई मार्ग से उत्तर प्रदेश के सभी क्षेत्रों को जोड़ने की योजना बनाई गई है। तो नागरिक उड्डयन मंत्री नंद गोपाल दास गुप्ता नंदी द्वारा की गई घोषणा के अनुसार उत्तर प्रदेश के सभी क्षेत्रों को एयर कनेक्टिविटी से जोड़ा जाएगा। निर्माणाधीन नए 12 एयरपोर्ट शीघ्र बनकर तैयार हो जाएंगे। अलीगढ़, आजमगढ़, श्रावस्ती, मुरादाबाद में कम बजट में कम सुविधाओं वाले एयरपोर्ट विकसित किए जा रहे हैं। अयोध्या एयरपोर्ट के लिए अब तक 145 एकड़ भूमि खरीदी जा चुकी है और कुशीनगर एयरपोर्ट को भारत सरकार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है पहले ही। आगे बढ़ते हैं। गोरखपुर, वाराणसी व आगरा में जो है टेक्सटाइल पार्क की आधारशिला रखी जा रही है। तो प्रदेश में वस्त्र उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा अहम कदम उठाते हुए गोरखपुर, वाराणसी व आगरा में टेक्सटाइल पार्क विकसित करने की घोषणा की गई है। इसके साथ ही भविष्य में प्राथमिकता व संभावना वाले सभी क्षेत्रों में एक एक टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने की योजना बनाई जा रही है। लेकिन फिलहाल आप याद रखिए कि गोरखपुर, वाराणसी, आगरा इनमें जो है टेक्सटाइल पार्क जो है विकसित किया जा रहा है। अगला है एक योजना उन्नत किसान आत्मनिर्भर प्रदेश। तो हाल ही में कृषि एवं कृषि आधारित गतिविधियों के विकास से किसानों की आय को दुगुनी करने के लिए प्रधानमंत्री जी के संकल्प को सिद्ध करने हेतु प्रदेश के 825 विकास खंडों में किसान कल्याण मिशन के माध्यम से जागरूकता अभियान चलाया गया। इसके अंतर्गत विकास खंड स्तर पर कई प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए गए। अब क्या-क्या जो है महत्वपूर्ण जो है कार्यक्रम इसमें मतलब किए गए, तो पीएम किसान समृद्धि योजना के अंतर्गत 27,101 करोड़ रुपए की राशि हस्तांतरित की गई है। सभी जो है कृषि क्षेत्र की उन्नति के लिए किए गए प्रयास हैं जो जो है साढ़े तीन वर्षों में उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश के कानपुर विश्वविद्यालय ने जो है अभी एक रिपोर्ट जारी हुई है, उसके अनुसार जो है यूजीसी के सहयोग से शोध को बढ़ावा देने के लिए जो शोध गंगा पोर्टल है, आप अगर इसको चाहें तो इस पर विजिट करके देखिएगा। जितने भी देश के रिसर्च कार्यक्रम होते हैं उनकी जो थीसेज होती हैं वो यहाँ पर जो है अपलोड की जाती हैं विभिन्न स्कॉलर्स के द्वारा जो है। तो इस पर छः महीने में देश में पाँचवां स्थान रखता था पहले कानपुर विश्वविद्यालय, अब जो है थीसेज अपलोड करने के मामले में कानपुर विश्वविद्यालय जो है चौथे नंबर पे आ गया है। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में ये पहले नंबर का विश्वविद्यालय है जिसने सबसे ज़्यादा जो है शोध कार्य जो है वहाँ पर पोर्टल पर अपलोड किए हैं। आगे बढ़ते हैं, काशी नई दिल्ली बुलेट ट्रेन योजना की शुरुआत करने के लिए लिडार सर्वे जो है शुरू हो चुका है। तो नई दिल्ली से वाराणसी के बीच प्रस्तावित बुलेट ट्रेन चलाने की दिशा में high speed rail corridor corporation ने एक कदम और आगे बढ़ा दिया है और ग्रेटर नोएडा में लिडार यानी light detection and ranging survey तकनीक से सर्वेक्षण के लिए इमरजेंसी सेंसर युक्त हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी तथा कई महत्वपूर्ण आंकड़े जुड़ाए। तो ये जो है पूछा जा सकता है कि ये जो लिडार है इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना चाहिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिहाज से, light detection and ranging survey. और ये जो है जो प्रस्तावित है बुलेट ट्रेन वो नई दिल्ली से बनारस के बीच में है। अब इसमें जो है मथुरा, आगरा, इटावा, लखनऊ, रायबरेली, प्रयागराज, भरोही, वाराणसी व अयोध्या जैसे प्रमुख शहरों व नोएडा के जेवर में प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को भी जो है इस जो है कॉरिडोर्स पूरा जो विकसित हो रहा है उससे जोड़ा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हिमालयन हिंद महासागर राष्ट्र समूह का मुख्यालय आगरा में स्थापित होगा, आगरा में बनेगा। ये जो है यूपी के लिहाज से महत्वपूर्ण है। तो हिमालयन हिंद महासागर राष्ट्र समूह का मुख्यालय ताजनगरी आगरा में बनाया जाएगा। समूह में हिमालय व हिंद महासागर के आसपास बसे भारत समेत चौवन देश शामिल हैं, जिनमें दुनिया की चालीस दशमलव छः जीरो फीसदी आबादी रहती है और इसका उद्देश्य दुनिया में शांति, विकास, व्यापार को बढ़ावा देना है। तो इस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय आगरा में स्थापित होगा। ये जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हुनर हाट जो है अभी आयोजित किया गया है हाल ही में, तो आपसे आयोजन स्थल पूछा जा सकता है। क्या है आयोजन स्थल? था लखनऊ यानी राजधानी। और ये हुनर हाट जो है ये ओडीओपी उत्पादों के प्रदर्शन के लिए जो विभिन्न जिलों से जो है शिल्पी आए थे उनके उत्पाद यहाँ पर जो है डिस्प्ले किए गए, वहाँ पर लोगों ने उसको खरीदा, सराहा। तो ये उसी के लिए हर साल आयोजित किया जाता है। फिर मौसम केंद्र लखनऊ जो है ये देश में प्रथम स्थान पे है, अव्वल है। तो मौसम केंद्र लखनऊ देश में सर्वश्रेष्ठ सेंसर घोषित किया गया है। भारतीय मौसम विभाग के एक सौ छियालीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर यह पुरस्कार जो है उत्तर प्रदेश के लखनऊ के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा सौंपा गया। मौसम केंद्र लखनऊ 1932 में शुरू किया गया था और इस केंद्र को अब 88 साल पूरे हो चुके हैं। अभी तक पराली जो है एक बहुत बड़ी समस्या बनी हुई थी प्रदूषण के लिए किसानों के द्वारा जो है खेतों में जलाए जाने के कारण, लेकिन अब इसका एक समाधान निकाला गया है। इससे जो है किसान अपनी आमदनी भी कर सकते हैं। तो पर्यावरण के लिए चिंता का विषय बनी पराली अब किसानों के आय का साधन बनेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर बहराइच के रिसिया में प्रदेश का पहला ऐसा कारखाना स्थापित किया गया है जहां पराली से बायोकोल का उद्घाटन उत्पादन होगा।
ये महत्वपूर्ण है। पराली के क्या बनाया जाएगा? बायोकोल बनाया जाएगा। कहाँ पर स्थापित हुआ है? बहराइच। ये अच्छे से याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मलिहाबाद का जी बिलास पसंद जो है अमरूद, इसका एक पेटेंट हासिल किया गया है। ये मलिहाबाद कहाँ पर है? लखनऊ में है। तो मलिहाबाद के बुलाकीहार गांव निवासी किसान रामविलास मौर्य ने अमरूद की एक ऐसी प्रजाति विकसित की गई है जो वर्ष में 11 माह फल देती है। तो अपने आप में यूनिक है ये। और इस अनोखी प्रजाति को केंद्र सरकार ने किसानों के नाम से प्रमाणित करते हुए पेटेंट कराया, यानी उनका नाम इसमें जोड़ दिया गया। नाम देखिए, जी बिलास पसंद इसका नाम है। तो जी बिलास पसंद लखनऊ 49 से क्रॉस पौधा है। लखनऊ 49 क्या है? ये भी एक अमरूद की ही वैरायटी है। इससे क्रॉस किया हुआ एक पौधा है जो नवंबर में फल नहीं देता है, बाकी साल के 11 महीनों में अच्छी देखरेख करने पर 11 महीने लगातार ये फल देता है। आगे बढ़ते हैं। यूपी को 28 नए निजी विश्वविद्यालय यानी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज और इक्यावन राजकीय मेडिकल कॉलेज जो है मिलेंगे। तो प्रदेश को जल्दी 28 नए निजी विश्वविद्यालय और इक्यावन राजकीय मेडिकल कॉलेज मिलेंगे, यानी कि अब हर जिले में उत्तर प्रदेश के एक मेडिकल कॉलेज सरकारी वाला होगा और नए सत्र से विश्वविद्यालय की संबद्धता दिए जाने का काम ऑनलाइन शुरू किया जाएगा। अगला अपडेट देखते हैं। उत्तर प्रदेश नगरीय किराएदारी विनियमन अध्यादेश 2021 अभी बनाया गया। इसमें मुख्य प्रावधान जो ये है कि अब लोग जो है मकान का किराया बढ़ा सकेंगे और प्रदेश में अब अनुबंध के बगैर, मतलब बिना कॉन्ट्रैक्ट कराए हुए किराए का मकान किसी को नहीं दिया जाएगा। ये नियम बनाया गया है और इसमें और भी सही कई सारी बातें हैं। लॉ म्यूजियम और आर्काइव का ही उद्घाटन किया गया है। ये कहाँ पर है, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो Allahabad high court law museum और आर्काइव का ई उद्घाटन सुप्रीम कोर्ट के न्यायमूर्ति अशोक भूषण विनीत शरण कृष्ण मुरारी ने किया है। कहाँ पर है? इलाहाबाद में, यानी प्रयागराज में इलाहाबाद हाई कोर्ट में है ये। उत्तर प्रदेश में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित किया गया है। किस जिले में? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोधी पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया, यानी उत्तर प्रदेश के सभी 75 जनपदों में इसको स्थापित किया जाएगा। और ये जो है विशेषकर जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी मानव तस्करी के ही मामले को जो है देखेंगे। ललितपुर में भी हवाई अड्डा जो है प्रस्तावित हो गया है। तो हाल ही में योगी सरकार के द्वारा बुंदेलखंड को बड़ी सौगात देते हुए ललितपुर में एयरपोर्ट बनाए जाने की सैद्धांतिक स्वीकृति प्रदान की गई है। प्रदेश का पहला डेटा सेंटर ग्रेटर नोएडा में बना, दूसरा भी ग्रेटर नोएडा में बनेगा, ये भी याद रखिएगा। तो प्रदेश का दूसरा डेटा सेंटर जो है ये भी ग्रेटर नोएडा में ही स्थापित होगा। छः एकड़ में इसकी स्थापना कर जापानी कंपनी एनटीटी लिमिटेड एक हज़ार करोड़ रुपए का यहाँ पर निवेश करेगी। इससे पहले भी जो बना था वो यहीं पर बना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूचना विभाग की डायरी, जिसमें उत्तर प्रदेश के सभी ऑफिसर्स के नंबर, सभी विभागों के नंबर, सभी विभागों में जितने अधिकारी हैं, सभी मंत्रालय जितने उत्तर प्रदेश के विभाग हैं, तो उसकी पूरी डायरी होती है, मतलब एक सरकारी सूचना डायरी होती थी। तो अभी तक ये जो है यूपी सरकार जो है प्रिंटेड फॉर्म में जारी करती थी। अब जो है इसको जो है मोबाइल ऐप के माध्यम से डिजिटल डायरी का लोकार्पण कर दिया गया है। पंचायत में बासठ हजार से अधिक मतदाता बढ़े, जो पुनरीक्षण किया गया है। तो ग्राम पंचायतों की मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन कर दिया गया। इसमें पिछले चुनाव की अपेक्षा इस बार बासठ हजार से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। उनसठ हजार नए पदों का सृजन और बीस हजार पद समाप्त होंगे। तो प्रदेश सरकार विभागों के पुनर्गठन के साथ सरकारी कार्मिकों की आवश्यकता की नए सिरे से आकलन कर रही है और इसके अंतर्गत बीस हजार गैर जरूरी पद जो है सरकारी विभागों से खत्म कर दिए जाएंगे, लेकिन साथ ही उनसठ हजार नए पदों का सृजन भी किया जाएगा। कोरोना एंथम प्रदेश में लागू लॉन्च कर दिया गया है। कोरोना एंथम क्या है? तो कोरोना टीकाकरण के शुभारंभ के मौके पर प्रदेश में कोरोना एंथम लॉन्च हुआ। ये संगीत है और इसके जो बोल हैं वो है, राहें जितनी भी मुश्किल हैं, रात की काली स्याही है, सूरज बनकर निकलेंगे, अब जीत की हर तैयारी है। यूनिसेफ, एनएचएम, यूपी व प्रदेश सरकार के संयुक्त प्रयास से यह गीत तैयार किया गया है, जिसका नाम दिया गया है कोरोना एंथम। और इसमें जो सबसे प्रॉबेबल क्वेश्चन वो है कि इसको गाया किसने है, तो इसको जो है कैलाश खेर ने गाया है। दो मिनट बाईस सेकंड के इस गीत में कोरोना वॉरियर्स द्वारा मुश्किल घड़ी में लड़ी गई लड़ाई का रोचक ढंग से विवरण है। आगे चलते हैं, अगला जो है अपडेट देखते हैं। रामनगरी में यानी अयोध्या में रामलीला का एक गुरुकुल स्थापित किया जाएगा। कोरोना संकट के चलते 21 मार्च 2020 से रामलीला का नित्य कार्यक्रम बाधित हुआ था। इसी कार्यक्रम इसी क्रम में सरकारी सरकार की योजना रामनगरी में यानी अयोध्या में गुरुकुल की स्थापना करने का है।
फिर कीमोथेरेपी के दुष्प्रभाव से बचने के लिए बीएचयू की पॉली हर्बल ड्रग जो है आ गई है। कीमोथेरेपी क्यों की जाती है? कैंसर पेशेंट्स के लिए की जाती है और उसके जितने फ़ायदे होते हैं उतने ही उसके नुकसान भी होते हैं। तो बीएचयू के आयुर्वेद संकाय में विज्ञानियों ने पाँच वनस्पतियों से पॉली हर्बल ड्रग तैयार किया है जो कि कीमोथेरेपी के दुष्प्रभाव से बचाएगी। ये दवा न सिर्फ ट्यूमर को बढ़ने से रोकने में कारगर पाई गई है, बल्कि मृत्यु दर को घटाने व मरीज की ज़िंदगी को दर्द रहित बनाने में भी जो है बेहतर साबित हुई है। अब प्रधानमंत्री के द्वारा प्रधान जो प्रधानमंत्री बाल पुरस्कार दिया जाता है वो उत्तर प्रदेश के पाँच बच्चों को मिलेगा। तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 में उत्तर प्रदेश के पाँच बच्चों का चयन हुआ है। अब ये नाम वगैरह दिए गए हैं, बस इतना ध्यान रखिए कि उत्तर प्रदेश से संख्या पाँच है। एक्सप्रेसवे के किनारे योगी सरकार जो है इंडस्ट्रियल पार्कों का डेवलपमेंट करेगी। तो प्रदेश में औद्योगिकीकरण को बढ़ावा देने के लिए योगी सरकार एक्सप्रेसवे के किनारे लैंड बैंक विकसित करने जा रही है, ताकि भविष्य में उद्यमियों की मांग के अनुसार उनकी इंडस्ट्री के लिए ज़मीन मिल सके। पहले चरण में आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के किनारे लैंड बैंक बनाए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। डेटा सेंटर पार्क दस इकाइयां और पच्चीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। तो ये क्या योजना है? सरकार ने प्रदेश में 250 मेगावाट क्षमता का डाटा सेंटर उद्योग विकसित करने का लक्ष्य तय किया गया। तो ये एक टारगेट है, ये आपसे पूछा जा सकता है कि प्रदेश सरकार का कितना लक्ष्य है, तो आपको बताना होगा कि 250 मेगावाट डेटा सेंटर का जो है लक्ष्य है, ये क्षमता पूछी जा सकती है। और 20,000 करोड़ रुपए के निवेश से तीन अत्याधुनिक डेटा सेंटर पार्क और 10 डेटा सेंटर इकाइयां स्थापित की जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। जेवर एयरपोर्ट जो दुनिया मतलब भारत का जो है सबसे आधुनिक एयरपोर्ट बनाने का जिसके लिए काम चल रहा है, उसमें अब रनवे की संख्या जो है पाँच रखी गई है। ये निर्णय लिया गया है कैबिनेट के द्वारा। ओडीओपी यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, एक जिला एक उत्पाद योजना का अब एक और नाम दिया गया है ओडीओपी उपभोक्ता अभियान। तो एक जिला एक उत्पाद योजना में शामिल उत्पादों का निर्यात बढ़ाने के लिए एमएसएमई उद्योग विभाग ने नई रणनीति तैयार की है। इन उत्पादों की ब्रांडिंग अब 75 वंडर्स ऑफ उत्तर प्रदेश की थीम पर किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसको क्या नाम दिया गया थीम को? 75 वंडर्स ऑफ यूपी। इसके लिए प्रदेश भर में ओडीओपी उपभोक्ता अभियान चलाने का निर्णय हुआ है।
अभी तक जो है स्टेट जीडीपी की गणना तो होती ही थी और उत्तर प्रदेश के जो आर्थिक अनुभाग हैं, आर्थिक संभाग, उनमें भी जो है चारों में जो है स्टेट जीडीपी की जो है संभागवार गणना होती थी, लेकिन अब हर जिले की जीडीपी की गणना होगी। तो इससे क्या होगा, जिलों में जो है कंपटीशन भी बढ़ेगा। तो यूपी दिवस के समारोह में मुख्यमंत्री योगीनाथ योगी आदित्यनाथ द्वारा ये घोषणा की गई कि अब प्रदेश की तरह हर जिले की भी जीडीपी की गणना होगी और जिले की जीडीपी के माध्यम से विकास की बहुत सारी संभावनाओं को आगे बढ़ाया जा सकेगा। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अभी हाल ही में कई सारे पुरस्कार घोषित किए गए हैं। उनमें से रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार, लक्ष्मण पुरस्कार, कृषक पुरस्कार, राज्य स्तरीय ग्रामीण उद्यमी पुरस्कार और राज्य स्तरीय माटी कला पुरस्कार। तो बाकी इनके सबके नाम रखना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन जैसे रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार है, लक्ष्मण पुरस्कार है, तो इनमें जो खिलाड़ी हैं वो किन खेलों से संबंधित हैं, इस तरह के प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं। मान लीजिए जैसे वंदना कटारिया हैं, इनको रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो आपसे पूछा जा सकता है कि ये किस खेल से संबंधित हैं, तो आपको बताना होगा कि ये हॉकी से संबंधित हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर, अब अब ये भी अपने आप में एक नया इनोवेशन है। ये कहाँ खुलेगा? नोएडा में। मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है कि उत्तर प्रदेश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता केंद्र ये नोएडा में खोला जाएगा और इस सेंटर को मंजूरी देने वाला यूपी का पह, देश का पहला राज्य बन गया है यूपी, यानी इस तरह के सेंटर अभी देश में किसी और राज्य द्वारा मंजूर नहीं किए गए हैं। बुंदेलखंड में भी आपने पढ़ा होगा स्ट्रॉबेरी महोत्सव मनाया गया था। तो बुंदेलखंड की जो स्ट्रॉबेरी है इसको वैश्विक पहचान दिलाने के लिए 17 जनवरी से 16 फरवरी 2021 के मध्य जो है नटराज सरोवर पोर्टिको झांसी में जो है ये महोत्सव आयोजित किया गया और इसके अंतर्गत बुंदेलखंड की स्ट्रॉबेरी को वैश्विक स्तर पर पहचान दिलाई गई। गणतंत्र दिवस के मौके पर जो इस बार जो है राजपथ पर परेड निकली, उसमें उत्तर प्रदेश की जो झांकी थी उसको पहला स्थान मिला। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, निश्चित रूप से इस तरह का प्रश्न जो है पूछा जाएगा। और इसमें जो थीम थी वो क्या थी? अयोध्या उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक धरोहर, ये इसका जो है विषय था झांकी का। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का केंद्र जो है भारत का पहला वैदिक विज्ञान संस्थान जो है बनेगा। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का वैदिक विज्ञान केंद्र भारत का पहला वैदिक विज्ञान संस्थान बनेगा। इससे भारत की वैदिक शिक्षा और शोध के क्षेत्र में बीएचयू नोडल सेंटर के रूप में काम करेगा। तो इस तरह में आपको बस मुख्य रूप से याद रखना है कि जो वैदिक विज्ञान संस्थान है वो कहाँ बन रहा है, बीएचयू के अंदर यानी बनारस में बन रहा है। ओखला पक्षी विहार जो है इसमें 2 फरवरी को बर्ड फेस्टिवल का आयोजन हुआ और ये बर्ड फेस्टिवल जो है राज्य स्तरीय था। वेटलैंड दिवस मनाया जाता है, आप जानते हैं आर्द्र भूमि दिवस, तो उसी के अवसर पर 2 फरवरी को यहाँ पर जो है ओखला पक्षी विहार में ये मनाया गया। ओखला पक्षी विहार है कहाँ? गौतम बुद्ध नगर में है, ये भी ध्यान रखिएगा। और पिछली बार जो है ये फेस्टिवल आगरा के कीठम झील स्थित सूर सरोवर पक्षी विहार में मनाया गया था। माइक्रोसॉफ्ट ने नोएडा में एक नया इंजीनियरिंग हब खोलने खोला है। तो दिग्गज टेक फर्म माइक्रोसॉफ्ट ने नोएडा में नया इंडिया डेवलपमेंट सेंटर लॉन्च किया है। इसका डिजाइन ताजमहल से प्रेरित है। यह centre engineering and innovation hub की तरह कार्य करेगा। इससे पहले बेंगलुरु और हैदराबाद में माइक्रोसॉफ्ट के दो डेवलपमेंट सेंटर हैं, तो ये भी याद रखिएगा। नोएडा में ये नया जो है यूनिट उसका शुरू हो गया है। अब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने 100 साल का लेखा जोखा टाइम कैप्सूल में सहेजा, जैसा अयोध्या में बात की जा रही थी उसी तरह से एएमयू ने भी जो है अपना जो है टाइम कैप्सूल में 100 साल का जो इतिहास है एएमयू का, उसको जो है संरक्षित करने का प्रयास किया है। और ऐतिहासिक विक्टोरिया गेट के सामने 30 फीट गहरे गड्ढे में करीब डेढ़ टन से ज़्यादा वजनी तांबे के टाइम कैप्सूल में जो है ये जो है पूरा इतिहास एएमयू का किया है और इस तरह की ये देश की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है। तो अगला अपडेट देखते हैं। उत्तर प्रदेश में डीएनए जांच के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाएगा। अभी ये कैबिनेट ने मंजूरी तो दे दी है, लेकिन इसके लिए जो है अभी कोई विशेष स्थान नहीं बताया गया है। आगे चलते हैं। ओडीओपी यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के जरिए तीन वर्ष में तीस फीसदी निर्यात का जो है लक्ष्य रखा गया है, तो जो, जो प्राप्त हो गया है। तो प्रदेश के सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग विभाग द्वारा शुरू की गई जिला एक उत्पाद योजना के जरिए तीन वर्ष में तीस फीसद निर्यात में बढ़ोतरी हुई है, जो इस योजना की सफलता को व्यक्त करता है। अटल प्रेरणा स्थल, तो लखनऊ से अटल बिहारी वाजपेयी जी के रिश्ते को जीवंत बनाए रखने के लिए लखनऊ विकास प्राधिकरण ने अटल प्रेरणा स्थल को पार्क व रैली स्थल दोनों का ही लुक देने का एक खाका तैयार किया है। यह एक ऐसा पार्क होगा जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की कविताओं के साथ ही उनकी यादों को ताज़ा करने का काम करेगा और यहाँ पर उनकी आदमकद प्रतिमा भी स्थापित की जाएगी। उत्तर प्रदेश इस साल जो है चौरी चौरा कांड का जो है शताब्दी वर्ष मना रही है, सौ साल उसके पूरे होने वाले हैं, तो शताब्दी वर्ष में प्रवेश कर गए हैं। तो चौरी चौरा कांड की जो है इसका तो पहले चीज़ जो है कांड की, कांड शब्द इसमें से हटा दिया गया है जो हम आगे देखेंगे। तो चौरी चौरा कांड के लिए फांसी और काले पानी की सजा पाने वाले क्रांतिकारियों की याद में बने चौरी चौरा स्मारक पर चौरी चौरा घटना के सौवें वर्ष यहाँ पर पहली बार मेला जुटेगा और योगी सरकार जो है शहीद व सेनानियों के स्वजन को यहाँ पर सम्मानित करेगी। अब जो है चौरी चौरा की हिस्ट्री बहुत व्यापक है, आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा भी है। फिर आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में बिजली वितरण नेटवर्क में सुधार हेतु एक समझौता हुआ है, तो एडीबी के साथ ये समझौता हुआ है। एशियन डेवलपमेंट बैंक और भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश में उपभोक्ताओं को विश्वसनीय विश्वसनीय विद्युत आपूर्ति प्रदान करने के उद्देश्य से ग्रामीण बिजली वितरण नेटवर्क में सुधार करने हेतु 300 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। तो जब प्रायः इस तरह के समझौते इंटरनेशनल वाले पूछे जाते हैं तो उसकी धनराशि भी महत्वपूर्ण होती है। तो आपको ये भी याद रखना है कि 300 मिलियन डॉलर का जो ऋण है उस पर जो है यूपी गवर्नमेंट का एग्रीमेंट हुआ है एडीबी के साथ जो है भारत सरकार के माध्यम से। तो दोस्तों इस तरह से हमने आज के इस लेक्चर में उत्तर प्रदेश का जनवरी का पूरा करंट अफेयर्स डिटेल में कवर कर लिया है। मिलते हैं अगले लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।